जय श्री राधे। मैं पूरी तरह से आपका प्रश्न समझ नहीं पाया हूँ, फिर भी मैं सोचता हूँ कि आप कुल बीस माला चार बार में करते हैं, पाँच पाँच माला या बीस माला सुबह, बीस माला दोपहर, बीस माला अस्सी माला रोज करते हैं। समझ नहीं पाया हूँ, जितनी भी करते हैं उससे कोई मेरे प्रश्न या उत्तर में अंतर नहीं पड़ता है। आप एक आसन पर यथासंभव जितनी कर पाएँ उतनी आसन का नियम ले लें कि मैं आसन पर बैठ के पांच माला करूंगा, बाकी की माला आप चलते फिरते, यहाँ तक कि तुलसी माला से, काउंटर से, कैसे भी आप कर सकते हैं, अधिक माला कर सकते हैं। धीरे धीरे आसन वाले नियम को बढ़ाते जाए। अब मान लो ऑफिस से करते हैं, ऑफिस में परिस्थिति अनुकूल नहीं है तो ऑफिस में उतनी ही रहने दें, घर वाले आसन पर बैठ के आप एक माला बढ़ा लें, इक्कीस कर लें, बाईस कर लें, घर में बढ़ा लें। तो नाम जप में देखिए ठाकुर ने, महाप्रभु जी ने, chaitanya mahaprabhu जी ने छूट दे रखी है, खाईते सोईते जथा तथा नाम लय। खाते समय, सोते समय, बैठते समय, ट्रेन में जाते समय, आते समय, जूते पहन के, जैसे कैसे भी आप नाम जप कर सकते हैं, अपनी सुविधा देख लें। बाकी इसमें आप जितना अनुशासन बढ़ाएंगे, जैसे आसन पर कोई कहता है हम तो आसन पर बैठ के कर ही नहीं सकते, एक माला करते हैं, बाकी हम चालीस माला चलते फिरते करते हैं, तो ठीक है। लेकिन जैसे जैसे वो आसन वाली माला को बढ़ाएगा, एकाग्रता बढ़ाएगा, क्रिया की जगह भावपूर्वक नाम करेगा, तो नाम का प्रभाव अधिक होगा, नाम की डेप्थ अधिक होगी। मना नहीं है लेकिन डिले होगा थोड़ा सा। उस डिले को रिकवर करने के लिए आप गंभीरता को अपनाते जाइए, आसन को अपनाते जाइए, क्योंकि नाम जो होता है ना, देखिए एक होता है क्रिया रूप में, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, राम हरे राम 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 हरे हरे, हम जप रहे हैं और इधर हम खाना भी खा रहे हैं, इधर हम मोबाइल भी देख रहे हैं, इधर हम ट्रेन में बैठे हुए हैं। और एक होता है भाव रूप में, खाली क्रिया नहीं है। क्रिया के साथ हम हरे कृष्ण बोल रहे हैं तो सामने हमें ठाकुर जी दिख रहे हैं, ठाकुर जी की लीला का चिंतन हो रहा है, ठाकुर जी के चरणों का दर्शन हो रहा है। भले ही सौ माला ना हो, अगर दो माला भी भावपूर्वक हो जाए और बाकी माला बिना भावपूर्वक हो जाए तो क्रिया भी बेकार नहीं है। पहले क्रिया बीज रूप में है, फिर उसके बाद में दूसरी स्थिति आती है अनुशीलन की, अभ्यास होता है, फिर अंत में जाके भाव होता है। ऐसा एक क्रम है, मैं अभी भूल रहा हूँ। तो आप धीरे धीरे जैसे भी हो नाम रटते रहें। भाव को भाव अनख आलस हूँ, आलस सहित सही, भाव बिना भाव के सही, जैसे भी हो नाम जपते रहें और उसमें से कुछ नाम को गंभीरता पूर्वक करते रहें और गंभीरता पूर्वक वाले नाम को बढ़ाते जाएं धीरे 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 धीरे, और नाम के प्रति निष्ठा को बढ़ाते जाएं, भाव को बढ़ाते जाएं, तो आपके नाम का फल भगवत प्राप्ति, भगवत प्रेम जल्दी से जल्दी आपको प्राप्त हो जाएगा। जय श्री राधे, जय निताई।
बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल।
हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल।
हरि बोल हरि बोल हरि बोल।